हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फिर से हाजिर हो चुके हैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और काम आने वाली kitchen tips को लेके। तो जो आज हम टिप्स आपके साथ शेयर कर रहे हैं वो रियली बहुत ही आपके काम आएंगी और आप अगर इनको फॉलो करेंगे तो आपके kitchen के काम, आपके घर के काम बहुत ज़्यादा आसान हो जाएंगे। तो जो हमारे पास टिप्स रहती हैं हम आपके साथ शेयर करते हैं ताकि आपका भी काम अच्छा हो जाए। और अगर आपको हमारे वीडियो थोड़े से भी अच्छे लगते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर एक प्यारा सा कमेंट कर दें और वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए अब ज़्यादा बातें ना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। है अगर कपड़ों में जैसे दाग लग जाता है ना ऑयल वगैरह का, तो उसको लेके है, क्योंकि ये एक नॉर्मल सी बात है। कई बार हम kitchen में खाना बनाते हैं या तेल वगैरह पलटते हैं डिब्बे में या बॉटल में, तो अक्सर ऐसा होता है कि हमारे कपड़ों में तेल लग ही जाता है और उसको छुड़ाना बहुत मुश्किल होता है, कहीं ना कहीं उसका दाग रह जाता है। तो आज हम एक बहुत ही छोटी सी टिप्स आपको बताएंगे जो आपके घर की चीज़ों से ही आपका जो तेल का दाग है वो एकदम से चला जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा कि यहाँ पे तेल का दाग था। तो मैं अपनी साड़ी में यहाँ पे सरसों का तेल डाल के आपको बता रही हूँ, क्योंकि मेरे कपड़ों में अभी तो कोई ऐसा तेल का दाग नहीं लगा है, लेकिन आपको आपके साथ ये वीडियो शेयर करना था तो मैंने इसमें साड़ी में ऑयल डाल के ये मैं आपको जो इसकी जो टिप्स है वो बता रही हूँ। तो यहाँ पे सरसों का तेल डाल दिया है और इसमें हम अब डालेंगे थोड़ा सा मीठा सोडा यानी खाने वाला सोडा, और उसके ऊपर हम लगा देंगे थोड़ा सा विम लिक्विड जेल या कोई भी डिश जेल जो आप यूज़ करती हैं वो लगा देते। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा हाथ में लिया है क्योंकि थोड़ा सा ही तेल डाला था, केवल आपके साथ वीडियो जो है वो शेयर करनी थी इसकी वजह से। और पहले मैंने इसमें विम लिक्विड तेल के ऊपर लगा दिया है, उसके ऊपर डाल दिया है थोड़ा सा मीठा सोडा। बस इन्हीं दोनों चीज़ों से ये जो तेल का दाग है वो एकदम से चला जाएगा और आपको सच में बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि यहाँ पे कभी तेल लगा भी था। तो दोनों चीज़ें हर घर में मिल जाती हैं और इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आपके पास ना हो। बस दोनों का अच्छे से रगड़ना है और आप पाँच से दस मिनट के लिए इसको ऐसा ही छोड़ दें और बस इसको मैं आपके बाद इसके बाद मैं पानी से वॉश करके बताऊंगी तो आप देखना कि कितनी आसानी से ये जो तेल का दाग है वो चला गया है। तो यहाँ पे दोनों चीज़ों को मैंने इस पर लगा दिया है। डिश जेल है और खाने वाला सोडा है। बस थोड़ा सा इसको रगड़ दिया है, पाँच पाँच दस मिनट में छोड़ दिया था। उसके बाद मैंने इसको अच्छे से आपके सामने ही मैं इसको पानी से धो के बता रही हूँ। आप देखना यहाँ पे बिल्कुल भी तेल का कोई दाग नहीं रहेगा। तो ये बहुत छोटी सी tips है जो आपके बेहद काम आएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे बिल्कुल कहीं पे भी आपको तेल दिखाई नहीं दे रहा है, आपके सामने ही मैंने इसको धोया है। तो आप इस tips को फॉलो करना, अगर आपके कपड़ों में भी कोई भी तेल का या अचार के तेल का दाग वगैरह लग जाए तो आप इस तरह से उसको एकदम से रिमूव कर सकती हैं। तो आशा है आपको ये जो tips है वो अच्छी लगी होगी। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। अगली जो ट्रिक है वो भी बेहद काम आने वाली है। तो अगर इस तरह के टूथब्रश जो बेकार हो जाते हैं आप उनको बिल्कुल भी ना फेंकें, उससे हम बहुत ही अच्छा एक क्लीनिंग ब्रश बनाने वाले हैं। तो ये बेकार पड़े जो ब्रश हैं वो भी हमारे बहुत ज़्यादा काम आते हैं, तो आपको इनको फेंकना नहीं है। तो यहाँ पे हमने दो टूथब्रश लिए हैं, क्योंकि ब्रश तो हमारे घर में जितने भी सदस्य होते हैं सब यूज़ करते हैं और सबके बेकार हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपको दो ब्रश लेने हैं और दोनों को इस तरह से एक सा आ, मतलब दोनों का जो ब्रश जो ब्रिसल्स हैं वो अपोजिट साइड में करके और इसके ऊपर इसको हमें एक रबर बैंड से जोड़ देना है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं एक रबर बैंड लिया है और इस तरह से हमने इसको जोड़ दिया है। पहली रबर तो टूट गई थी, तो यहाँ दूसरी मैंने रबड़ ली है, उसको इस तरह से अच्छे से टाइट से इसको हम बांध देंगे और बस हमारा ये एक बढ़िया सा टूल बन के रेडी हो गया है। अब इससे हम करेंगे kitchen सिंक की सफाई। ये जो kitchen का जो बीच में जो होता है जहाँ से पानी अंदर जाता है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा कचरा भी इकट्ठा हो जाता है, तो इसको हम इससे साफ़ करेंगे। तो ये दोनों साइड इसमें ब्रिसल्स हैं, तो ये दोनों साइड बढ़िया से सफाई करेगा और बहुत ही अच्छे से इससे क्लीनिंग हो जाती है। यानी कि आपको ऊपर नीचे दोनों साइड इसको मोड़ के चलाने की ज़रूरत नहीं है, दोनों साइड आराम से ये बढ़िया से साफ़ हो जाता है। तो इस तरह से आप अपने kitchen सिंक की या जो खिड़की वगैरह होती हैं उनकी अच्छे से सफाई कर सकती हैं। जहाँ आपके हाथ नहीं पहुँचते हैं वहाँ दोनों साइड अगर कहीं इस तरह का आपका कोई एरिया है तो वहाँ पे आराम से इससे आप साफ़ कर सकती हैं। तो आशा है आपको ये भी हमारी tips जो है वो पसंद आई होगी। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये साफ़ हो गया है। तो आशा है आपको ये जो हमारा tips है, छोटी सी tips है, आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो बढ़ते हैं हम अगले tips की तरफ।
अगली tips इस तरह के इंची टेप को लेके है, क्योंकि जहाँ पे सिलाई होती है वैसे तो हर घर में ये मिलता ही, क्योंकि हमें कोई भी चीज़ नापने वापने के लिए इसकी ज़रूरत पड़ती ही है। लेकिन हम इसको कितना भी फोल्ड करके रखे रखें लेकिन फिर भी ये खुल जाता है और फिर ये इधर उधर ऐसे ही फैला डाला रहता है। इसको हम, मेरे घर में भी ऐसा ही होता था, इसको मैंने कई बार इस तरह से फोल्ड करके रख देती, लेकिन जब भी कुछ भी चीज़ हमें निकालना होता है ना तो ये इधर उधर ये खुल के बिखर ही जाता है। तो इसकी एक बहुत ही अच्छी सी tips है जिससे ये बिल्कुल भी नहीं खुलेगा और इसी तरीके से ये बढ़िया से पैक बना रहेगा। तो इसके लिए हमें ज़्यादा किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, बस हमें एक लेना है रबर बैंड। और रबर बैंड लेके ये जो छेद है ना छोटा सा, इसके अंदर इसको हमें डाल देना है और एक सिरे को दूसरे सिरे के बीच में से हमें इस तरह से निकालना है। तो ये एक इसमें फिक्स हो जाएगी। उसके बाद इसको फोल्ड करके और ये जो रबड़ है ना इसमें हम अच्छे से इसको लगा देंगे। तो अब ये जो है आपका किसी भी तरीके से खुलने वाला नहीं है और दिखने में भी अच्छा लग रहा है और ये आराम से रखा रहेगा। तो बढ़ते हैं अगले tips की तरफ। अगली जो tips है वो है पैसों को गिनने को लेके, क्योंकि जब भी हमें पैसे गिनने होते हैं तो हमें गम की ज़रूरत पड़ती है, जो एक छोटे से बॉक्स में स्पंज में रखा रहता है, क्योंकि बार-बार पानी लगा के या कई लोग मुंह में हाथ लगा के गिनते हैं, तो ऐसे नहीं करना चाहिए, इससे लक्ष्मी का अपमान होता है। तो और वैसे गिनने में ये बार-बार स्लिप हो जाता है। हम इस तरह का पैड रखते हैं और उसमें हाथ लगा के बार-बार पैसों को हम गिनते हैं, लेकिन कई सब घरों में नहीं होता या कई बार ख़त्म हो जाता है, अचानक हमें कहीं गिनने की पैसे ज़रूरत पड़ जाती है। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करें, तो एक बहुत ही छोटी सी ट्रिक मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिससे आप बिना इस पैड के भी पैसों को आराम से गिन सकते हैं, बिना पानी के या बिना किसी चीज़ को हाथ लगाए। तो आपको लेना है एक रबर बैंड और इसको इस तरह से आप हाथ में, अंगूठे में इस तरह से उसको दो तीन बार फोल्ड करके और इस तरह से कर लें। और अब आप पैसे गिनेंगे ना तो आप देखेंगे जो आपके हाथ हैं वो स्लिप नहीं होंगे और आपके पैसे भी आराम से गिन जाएंगे। आपको किसी भी पैड की या किसी पानी वानी की किसी को भी आपकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आशा है आपको ये जो छोटी सी ट्रिक है हमारी ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो आपकी बार जब भी आप पैसे गिनें तो ये ट्रिक को आजमा के देखें, आपको सच में ये ट्रिक जो है वो काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। तो अब हम बढ़ते हैं अपनी अगली tips की तरफ।
अगली जो टिप्स है वो है लहसुन को लेके, क्योंकि लहसुन छीलना एक बहुत बड़ा काम होता है सभी के घरों में, और जब फ्री हो जाते हैं ना तभी हम आराम से इसको छीलने के लिए बैठते हैं, क्योंकि जल्दी में ये काम नहीं होता है और उसको छीलने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, हाथों में दर्द होता है वो अलग चीज़ अलग से हो। तो इसके लिए हमें आज बहुत ही एक अच्छी आपको ट्रिक आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। तो अगर आपको टिप्स जो ट्रिक है वो पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताना कि आपको कौन सी ट्रिक जो है वो हमारी सबसे अच्छी लगी। तो हमें इस तरह के लेना है एक विस्कर, ये सबके घरों में होता है क्योंकि ये इसका काम हर घर में पड़ता ही है, तो हम लोग तो रखते ही हैं। इसके अंदर हमें डालना है इस लहसुन को और हमें जलाना है गैस और इसको धीमी आंच पे हमें अच्छे से सेक लेना है, लेकिन ध्यान से हाथ ना जल जाए क्योंकि मेरा हाथ जल गया था। तो इसलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि इस ट्रिक को जब आप करें तो बड़े ध्यान से करें, क्योंकि ये जो स्टील की जो विस्कर है ना ये गर्म हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा गर्म हो गया था। तो यहाँ पे इसको हमें अच्छे से सेक लेना है, ज़्यादा हमें नहीं जलाना है। इसका जो ऊपर का जो छिलका है ना बस उसी को अच्छे से सेक लेना है। तो यहाँ पे धीमी आंच में करके मैंने इसको सेक लिया और इसका जो स्टील का वो इतना गर्म हो गया था कि मेरे हाथ से उसको मैंने पकड़ लिया तो मेरा हाथ जो है वो जल गया। तो जलने का भी एक बहुत ही अच्छी एक ट्रिक है। तो जब भी आप अचानक इस तरह से जल जाएं, जैसे आप देख सकते हैं निशान पड़ गया ये देखिए, तो आप उसमें तुरंत ही कोलगेट लगा लें, तो कोलगेट से जलन कम हो जाएगी और आपके जो फफोला वगैरह पड़ जाता है ना वो नहीं होगा। तो मैंने तुरंत ही यहाँ पे कोलगेट लगा लिया था। और उसके बाद अब हमें क्या करना है कि जब ये ठंडा हो जाए लहसुन तो इसको हमें जो कलियाँ हैं ना वो निकाल के और अलग-अलग कर लेनी है। तो यहाँ पे ये ठंडा हो गया था तो इसको कलियाँ जो हैं इसकी निकाल के हमने अलग-अलग कर ली हैं। तो ये लहसुन थोड़ा कच्चा था, अगर जो पका हुआ जो लहसुन होता है ना वो काफ़ी आराम से इस लहसुन जो है वो छिल जाता है। ये कच्चा लहसुन था इसलिए गीला है और गीले लहसुन को छिलने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। यहाँ पे मैंने जो कलियाँ हैं वो अलग-अलग कर ली हैं। अब इसको हाथ में डाल के इस तरह से अच्छे से हमें रगड़ना है। तो आप देख सकते हैं इसको रगड़ते हुए दो तीन दो मिनट ही हुए हैं, ज़्यादा नहीं टाइम लगा था इसको। और कुछ लहसुन अच्छे से छिल गए थे। मैंने आपको बताया कि ये जो लहसुन था वो कच्चा था। अगर ये पका हुआ लहसुन होता है ना तो पूरे लहसुन की कलियाँ आराम से छिल जाती हैं। तो आप देख सकते हैं छिलका आसानी से इसका निकल गया है, थोड़ा सा जो रह गया है वो हमने हाथों से अलग कर लिया है। तो इस तरह से आप बहुत सारा लहसुन एक साथ छील सकते हैं और बहुत ही आसानी से ये छिल जाता है। तो ये ट्रिक आपको हमारी कैसी लगी प्लीज़ हमें ज़रूर बताना, और अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कर देना और कमेंट कर देना, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना।
तो अगर ये लहसुन पका हुआ होता ना तो ये बिल्कुल एक भी छिलका नहीं रह जाता, आराम से पूरा छिलका जो है वो निकल जाता। लेकिन थोड़ा सा इसको छीलने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो गई। आप देख सकते हैं बहुत सारा लहसुन तो ऐसे ही इसका जो छिलका है वो निकल गया और थोड़ा बहुत जो रह गया था वो मैंने अपने हाथों से थोड़ा सा निकाल लिया है। दो तीन लहसुन ऐसे रह गए थे कलियाँ जो बिल्कुल भी नहीं छिली थी, लेकिन काफ़ी आसानी से इससे छिल जाता है और जो आपकी जो मेहनत है वो बच जाती है। तो आप देख सकते हैं इतनी सारी कलियाँ जो है वो छिल गई हैं और लहसुन भी छोटा ही था, बस थोड़ी सी दो तीन ही कलियाँ रह गई थी जो नहीं छिली थी। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।